एक बार एक शिव भक्त अपने गाव से केदारनात धाम की यात्रा पर निकला। पहले यातायात की सुविधाय तो थी नहीं, वह पैदल ही निकल पड़ा। रास्ते में जो भी मिलता केदारनात का मार पूछ लेता। मन में भधवान शिव का ध्यान करता रहता। चलते चलते उसको महीनों बीट गए। आखिरकार एक दिन वह केदार धाम पहुंच ही गया। केदारनात में मंदर के द्वार 6 महीने खुलते हैं और 6 महीने बंद रहते हैं। वह उस समय पर पहुचा जब मंदर के द्वार बंद हो रहे थे। पंदिक जी को उसने बताया वह बहुत द बार बार भगवन शिव को याद किया कि प्रभू बस एक बार दर्शन करा दो। वह प्रारधना कर रहा था सभी से लेकिन किसी ने भी नहीं सुनी। पंदिक जी बोले अब यहां 6 महीने बाद आना, 6 महीने बाद यहां के दरवाजे खुलेंगे। यहां 6 महीने बर्फ और जरूर कृपा करेगे। उसे बहुर भूख और प्यास भी लग रही थी। उसने किसी की आने की आहट सुनी। देखा एक सन्यासी बाबा उसके और आ रहा है। वह सन्यासी बाबा उसके पास आया और पास में बैट गया। पूछा बेटा कहां से आये हो। उसने सारा हाल और बोला मेरा आना यहां पर व्यर्थ हो गया बाबा जी। बाबा जी ने उसे समझाया और खाना भी दिया। और फिर बहुत देर तक बाबा उससे बाते करते रहे। बाबा जी को उस पर दया आ गई। वह बोले। बेटा मुझे लगता है सुबह मंदिर जरूर खुलेग इससे पहले की वह कुछ समझ पाता उसने देखा पंदित जी आ रहे है अपनी पूरी मंदली के साथ। उसने पंदित को प्रनाम किया और बोला कल आपने तो कहा था मंदिर छे महीने बाद खुलेगा। और इस बीच कोई नहीं आएगा यहां लेकिन आप तो सुबह ही आ ग गया। कल ही तो आप मिले थे, रात में मैं यही सुगया था। मैं कहीं नहीं गया। पंदित जी के आश्चार्य का ठिकाना नहीं था। उन्होंने कहा लेकिन मैं तो सिक्स महीने पहले मंदिर बंद करके गया था और आज सिक्स महीने बाद आया हूं। तुम छह महीने तक यहां पर जिन्दा कैसे रह सकते हो। पंदिक जी और सारी मंदली हैरान थी। इतनी सर्दी में एक अकेला व्यक्ति कैसे च्छ महीने तक जिन्दा रह सकता है। तब उस भक्त ने उनको सन्यासी बाबा के मिलने और उसके साथ की गई सारी बाते बता दी। कि एक सन्यासी आया पर जी और दी किंतु प्रभू के दर्शन ना पा सके, सचे भक तो तुम हो। तुमने तो साक्षाग भगवान शिव के दर्शन किये है। उन्होंने ही अपनी योग माया से तुम्हारे छे महीने को एक रात में परिवर्तित कर दिया। ताल खन को छोटा कर दिया। ये सब तुम्हारे पवित्र मन, तुम्हारी श्रद्वा और विश्वास के कारण ही हुआ है। हम आपकी भाक्ती को प्रणाम करते हैं। बाबा भोले नात की जय हो।